चला दो
हाँ, आप
मैम। नमस्कार साथियों, आज एक अत्यंत गंभीर राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा, Punjab की और देश की सुरक्षा से जुड़ा, मैं अगर ये कहूं कि Punjab की राजनीति में एक नया मोड़ देने वाला और जो लोग चुनाव लड़ रहे हैं, क्या उनके लिए देश की सुरक्षा से बड़ा सत्ता और कुर्सी है? एक ऐसा विषय लेकर Punjab Congress के प्रभारी भाई हरीश जी चौधरी, हमारे अखिल भारतीय Congress कमेटी के प्रवक्ता पवन जी, मैं, भूपेंद्र जी, गुरमुख जी, हम सब आपके बीच में उपस्थित हैं। इससे पहले कि हम अपनी बात आपको कहें, आम आदमी पार्टी के संस्थापक कुमार विश्वास जी ने आज एक बहुत सनसनीखेज खुलासा किया है, जिसने कुछ दिल दहलाने वाले तथ्य देश और प्रदेश के समक्ष रखे हैं। वो वीडियो एक बार हम आपको चलाकर दिखाएंगे और उसके बाद हरीश जी और मैं अपनी बात आपके समक्ष रखेंगे। आ, मैं भूपेंद्र जी से अनुरोध करूंगा कि वो वीडियो चला दें।
जिसने एक समय में मुझे ये तक कहा था, जब मैंने उसको कहा कि ये जो फ्रिंज एलिमेंट है, जो अलगाववादी संगठन है, जो खालिस्तानी मूवमेंट से जुड़े हुए लोग हैं, इनका साथ मत ले पिछले चुनाव में, और उसने कहा था कि नहीं नहीं हो जाएगा, चिंता मत। समझना चाहिए कि वो स्टेट नहीं है, वो एक इमोशन है। मैं सदा कहता हूँ Punjab कोई राज्य नहीं है, Punjab एक भावना है, पंजाबियत एक भावना है पूरी दुनिया में। ऐसे में एक ऐसा आदमी जिसने एक समय में मुझे ये तक कहा था, जब मैंने उसको कहा कि ये जो फ्रिंज एलिमेंट है, जो अलगाववादी संगठन है, जो खालिस्तानी मूवमेंट से जुड़े हुए लोग हैं, इनका साथ मत ले पिछले चुनाव में, और उसने कहा था कि नहीं नहीं हो जाएगा, चिंता मत कर, और कैसे चीफ मिनिस्टर बनेगा, तो उसने उसका फार्मूला भी बताया था कि ऐसे ऐसे भगवंत को और फुलका जी को लड़वा दूंगा और मैं पहुंच जाऊंगा। और आज भी वो उसी पथ पे है, मानो मत मानो, और नहीं भी है तो वो पपेट बिठा लेगा, कोई कुछ कर लेगा वो कुछ काम। तो ऐसे में उसने मुझे इतनी भयानक बातें बोली जो कि सबको पता है, Punjab में सबको पता है, कि एक दिन तो मुझसे कहता है कि बा-, तू चिंता मत कर, या तो मैं एक स्वतंत्र सूबे का मुख्यमंत्री बनूंगा। और मैंने कहा ये अलगाववाद 2020 का रेफरेंडम आ रहा है, पूरी दुनिया फंडिंग कर रही है आईएसआई से लेके और बाकी अलगाववादी ग्रुप। तो कहता तो क्या हो गया, तो स्वतंत्र देश का पहला प्रधानमंत्री बनूंगा। मतलब जिस आदमी के थॉट में इतनी ज्यादा, अ, अलगाववाद को लेके वो हो कि किसी भी कीमत पे बस मुझे सरकार मिले, सत्ता मिले, मुझे दुख।
धन्यवाद भूपेंद्र जी। साथियों, आज दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जी का चेहरा आम आदमी पार्टी के संस्थापक कुमार विश्वास जी ने बेनकाब कर दिया। आज दिल दहलाने वाले, सनसनीखेज, खतरनाक, देश की सुरक्षा से जुड़े तथ्य उन्हीं के अपने सहयोगी जिन्होंने मिलकर आम आदमी पार्टी का गठन किया था, कुमार विश्वास जी ने जनता के सामने रखे। आज अरविंद केजरीवाल जी, आज अरविंद केजरीवाल जी कटघरे में खड़े हैं और केजरीवाल जी Punjab और देश की जनता को आपको जवाब देना होगा। Punjab और देश की जनता अब आपकी देशभक्ति के ऊपर संविधान की वो शपथ लेकर जिससे आप दिल्ली के मुख्यमंत्री बने हैं, संविधान के प्रति केजरीवाल जी की निष्ठा के प्रति आज सवाल उठा है। आज एक प्रश्न चिन्ह केजरीवाल जी की निष्ठा पर लगा है, वो चाहे देश के संविधान के प्रति हो, चाहे वो देश की सुरक्षा के प्रति हो, चाहे वो Punjab और पंजाबियत के प्रति हो, चाहे वो देश की सीमाओं के साथ खिलवाड़ करने वाले संभावित अलगाववादियों के, के साथ साठगांठ के लिए हो। सीधे सीधे हमारे छह सवाल माननीय अरविंद केजरीवाल जी से, भगवंत मान जी से और आम आदमी पार्टी के लोगों से हैं। क्या अरविंद केजरीवाल जी ने अलगाववादी संगठनों व खालिस्तान से जुड़े लोगों का साथ लिया था सत्ता प्राप्ति के लिए? मैं फिर दोहराता हूं पहला सवाल, क्या श्री अरविंद केजरीवाल ने अलगाववादी संगठनों जो देश की संप्रभुता पर हमला बोलते हैं, खालिस्तान से जुड़े लोगों जो देश की भूभागीय अखंडता पर हमला बोलते हैं, क्या अरविंद केजरीवाल जी ने उनका साथ लिया था? क्या उस समय का मोड़ मंडी का ब्लास्ट और अब जो हाल में ब्लास्ट हुआ है, क्या ये उन्हीं अलगाववादी व्यक्तियों और समूहों से जुड़ा है? और क्या श्री अरविंद केजरीवाल का ऐसे अलगाववादी संगठनों, समूहों और व्यक्तियों से कोई जुड़ाव है? दूसरा सवाल, क्या श्री अरविंद केजरीवाल भगवंत मान और एच एस फूलका का झगड़ा करवाकर चोर दरवाजे से Punjab की सत्ता पर काबिज होना चाहते थे?
सीधा सवाल है दूसरा, क्या चोर दरवाजे से अरविंद केजरीवाल उस समय भी भगवंत मान और एच एस फूलका का झगड़ा करवाकर सत्ता पर काबिज होना चाहते थे, और क्या यह सही नहीं कि अब फिर, अब फिर चेहरा भगवंत मान का और सत्ता के लिए लार टपक रही है खुद अरविंद केजरीवाल की? क्या फिर यही षड्यंत्र एक बार फिर Punjab की जनता के साथ करने का, करने का स्वांग और साजिश अरविंद केजरीवाल कर रहे हैं? तीसरा सवाल, क्या अरविंद केजरीवाल खुद Punjab का मुख्यमंत्री बनना चाहते थे और अब फिर वही षड्यंत्र दोहराया जा रहा है? या फिर अरविंद केजरीवाल दिल्ली के इशारों पर नाचने वाली कठपुतली को किसी हालत में भी, किसी प्रकार से भी Punjab को देश से अलग, क्या श्री अरविंद केजरीवाल ने यह सोचा भी? क्योंकि यह सोचना भी देशद्रोह है। पांचवां सवाल, अरविंद केजरीवाल।
किस नीति से, किस सोच से Punjab के अंदर सरकार बनाने का किन किन ताकतों से समझौता कर कर, किन की मदद लेकर Punjab को देश से बांटकर, और Punjab में भी शायद वो Punjab को भूल रहे हैं, Punjab को समझने में गलती कर रहे हैं। डर और भय के माध्यम से Punjab के अंदर वो सियासत करना चाहते हैं, बंटवारे के माध्यम से सियासत करना चाहते हैं। कल जिन शब्दों का इस्तेमाल उन्होंने किया और आज अकाल्पनिक कि कोई भी देश का नागरिक ये सोच भी सकता है, बोलना तो बहुत अलग बात, उन्होंने सोचा, बोला और करने का प्रयास भी किया। Punjab में किसी को डराया नहीं जा सकता। मुगल आए, उनका Punjab को डराने का जो प्रयास था, पंजाबियों ने मुंह तोड़ जवाब दिया। अंग्रेजों ने भी डराने के प्रयास किए। आतंकवाद के समय में दुनिया भर की ताकतों ने यह प्रयास किया कि Punjab को बांटे, Punjab को डराए, पर Punjab नहीं तो बटेगा और Punjab नहीं तो डरेगा। और Punjab देश के लिए जब आवश्यकता पड़ी, Punjab और पंजाबियों ने सबसे आगे आकर और बहुत कुछ दिया। अरविंद केजरीवाल जी, Punjab से देश को सबसे ज्यादा ताकत मिली है, सबसे ज्यादा योगदान किसी प्रदेश से मिला है वो Punjab से मिला, जब देश को आवश्यकता थी। जब देश के अंदर अनाज की कमी, उस वक्त Punjab के किसानों ने पसीने की जगह खून टपकाकर देश के पेट पाला। ये Punjab को समझने में उनकी गलती है। मेरा तो अरविंद केजरीवाल जी से ये स्पष्ट ये पूछना है कि बहुत बड़े दावे करते हैं, बहुत बड़ी बातें करते हैं। जो कुमार विश्वास जी ने कहा उसके संदर्भ में वो क्या कहना चाहते हैं, पर जो उनकी पृष्ठभूमि रही है कि एक बार क्षणिक लाभ लेने के लिए वो कुछ भी बोल लेते हैं, उसके बाद में वो समझौता भी करते हैं, वो माफी भी मांगते हैं। अरुण जेटली जी से उन्होंने माफी मांगी ड्रग्स के संदर्भ में, जहां चरणजीत सिंह चन्नी ने ड्रग्स माफिया के खिलाफ कार्रवाई करी, उस ड्रग्स के संदर्भ में उन्होंने घुटने टेक कर और अपनी बात को वापस लेकर और माफी मांगी। उस तरह का कृत्य वापस इस बात में वो नहीं दोहराई। जो भी बात है वो स्पष्ट तौर पर देश को बताई कि उन्होंने सिर्फ सत्ता प्राप्ति के लिए ये अल्पकाल्पनिक बात सोची और ये प्रयास किया सिर्फ मुख्यमंत्री बनने के लिए। ये Punjab का हर व्यक्ति नहीं, देश का हर व्यक्ति आज ये सवाल उनसे करना चाहता है और जवाब चाहता है उनसे। धन्यवाद।
कोई प्रश्न आप पूछना चाहें तो स्वागत है। Will begin with you sir. Okay.
Kejriwal की पीसी थी, वो कहते हैं Congress के पास कुछ नहीं है कहने को, वो कभी कहते हैं वो काला इंसान है, कभी कपड़े ठीक नहीं पाता, कभी उसे आतंकवादी करार दे दिया जाता है। Congress विकास की बात नहीं कर रही है, उन पर बेबुनियाद दोष लगा रही है।
आदरणीय साथी, अगर किसी व्यक्ति का सबसे नजदीकी सहयोगी उसके बारे में अलगाववादियों, खालिस्तानियों, उग्र ताकतों से समझौते का, साजिश का, वो भी देश के खिलाफ बात कहे और वो उसको नकारे ना, तो इसके क्या मायने हैं?
वो एक, वो एक साधारण व्यक्ति नहीं, उन्होंने संविधान की शपथ ली है। पर इस प्रकार की बात आपने और मैंने भी की होती तो देशद्रोह का मुकदमे में जेल की सलाखों के पीछे हम होते। क्या किसी व्यक्ति को यह अधिकार है कि वो Punjab के खिलाफ और देश के खिलाफ षड्यंत्र करे? क्या किसी व्यक्ति को यह अख्तियार है कि वो Punjab जिसने उग्रवादी की पीड़ा सही है, तब तो शायद केजरीवाल जी राजनीतिक जीवन क्या सामाजिक जीवन में भी नहीं थे। मैंने आपने तो सही है वो पीड़ा। हम तो यहां पढ़ते थे, लिखते थे, खेलते कूदते थे, वो तकलीफ सहते थे। हमने देखा है Punjab को उग्रवाद की आग में झुलसते हुए, हमने देखा है बच्चों की जिंदगियां जाते हुए, हमने देखा है अबोध नागरिकों को पत्तों की तरह मर मर कर गिरते हुए उग्रवादों की, उग्रवादियों की गोलियों के सामने। क्या कोई व्यक्ति अलगाववादियों, खालिस्तानियों, उग्रवादियों से समझौता कर सकता है केवल कुर्सी के लिए? सवाल केवल इतना है। बताएं केजरीवाल जी कि यह बात सही है या गलत है, छुपे मत।
Surjewala ਜੀ, Surjewala ਜੀ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫੰਡ ਆ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸਵਾਲ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਰਹੇ ਆ।
यस सर।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਫੰਡ ਆ ਰਹੇ ਆ ਇਹ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕਿਤੇ ਜੁੜਿਆ?
आदरणीय साथी, पिछले चुनाव में भी यह सवाल उठा कि वो सारी फंडिंग जो देश विदेश से आ रही है केजरीवाल जी की पार्टी को, उसका स्रोत क्या है, यानी उसका सोर्स क्या है, वो पैसा कहां से आ रहा है? यह सवाल मैंने अकेले ने नहीं, अगर मुझे सही याद आता है तो शायद फूलका साहब ने भी उठाया, सुखपाल खैरा जी ने तो शर्तिया यह सवाल उठाया था, कई और नेताओं ने उनकी पार्टी के भी यह सवाल उठाया। मैं भी आज इस मंच से पूछना चाहता हूं, केजरीवाल जी, क्या आपको विदेशों से फंडिंग आई है? क्या विदेश के किसी साथी ने आपकी पार्टी को फंडिंग दी है? क्या वो करोड़ों करोड़ों रुपया जो खास पार्टी ने Punjab और दूसरे प्रदेशों में खर्च किया है, वो पैसा कहां से आया है? क्या इसके बारे में भी सार्वजनिक पटल पर सूचना साझी करेंगे? क्योंकि ये क्राउड फंडिंग नहीं, अब ये पैसा कहां से आ रहा है वो बताइए।
सर।
सर ये बताएं कि यहाँ पे प्रेस क्लब में भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो उसमें भी फंडिंग को लेके उन्होंने सबूत भी पेश किए थे। क्या आप मानते हो कि अरविंद?
केजरीवाल विदेशी ताकतों के हाथों में खेल रहे हैं?
देखिए, मैं ये नहीं कह रहा, कुमार विश्वास जी ये कह रहे हैं। कुमार विश्वास कौन है? कुमार विश्वास जी ने आम आदमी पार्टी के संस्थापक हैं। आम आदमी पार्टी के संस्थापक और केजरीवाल जी के सहयोगी ने एक बहुत बड़ा, देखिए दोस्त ही दोस्त को जानता है, साथी ही साथी को जानता है। हम तो राजनीतिक विरोधी हैं, मुझे तो वो क्यों बताएंगे कि उनके किस किस से संबंध हैं, या आपको भी क्यों बताएंगे। पर वो कुमार विश्वास जिन्होंने इस पूरी आम आदमी पार्टी को खड़ा किया, उन्होंने एक बहुत सनसनीखेज, रहस्य में चौंकाने वाला, एक अंतर्राष्ट्रीय साजिश की ओर इशारे करने वाला एक रहस्य उद्घाटन किया है। अब इसका सच क्या है, अरविंद केजरीवाल Punjab और देश को जवाब दें। Yes sir, ma'am I will come to you after him.
Ranjit जी, ये बताइए, ये जो कुमार विश्वास जी ने बोला, क्या इसके बेस पे कोई एक्शन बनता है उनके खिलाफ?
Modi ji और केजरीवाल जी भाई भाई हैं आजकल, दोनों का गुप्त समझौता अब तो जमीन पर दिखने लगा है। मोदी जी आएंगे केजरीवाल के खिलाफ और उनकी पार्टी के खिलाफ एक शब्द बोलकर नहीं जाएंगे, केवल Congress पर हमला करेंगे। कि मैं I am going to come to you ma'am, I am going to, I am not running away, I am just answering his question. Kejriwal ji बार बार मोदी जी की सुरक्षा को लेकर, उनकी सेहत को लेकर, उनकी कारगुजारी को लेकर चिंता जताएंगे। मोदी जी तीन काले कानून लागू करेंगे, केजरीवाल जी उनको नोटिफाई करेंगे। क्या उन दोनों का गुप्त समझौता अब जनता को सामने नजर नहीं आता? तो इसलिए कार्रवाई तो बहुत कड़ी बनती है सर। अगर ये बात, अगर ये बात मैं और आप अगर कहीं हमारे ऊपर ये इल्जाम लग जाता तो अब तक नरेंद्र मोदी और ईडी और सीबीआई और आईबी और रॉ हमें अंदर कर देती। और ये बात किसी साधारण नागरिक के लिए नहीं, ये बात देश के राजधानी के मुख्यमंत्री के बारे में उनके सहयोगी कह रहे हैं और वो जवाब ही नहीं दे रहे। तो जब जवाब नहीं दे रहे तो शंका अपने आप पैदा हो रही है। बात इतनी ही है मैम।
लुधियाना में जो ब्लास्ट हुआ, आपने कहा कि हाल में जो ब्लास्ट हुआ, क्या उस पर भी शंका है? और दूसरा, जो तिरंगा मार्च अरविंद केजरीवाल जी निकाल रहे थे, क्या वो महज दिखावा था?
आदरणीय मित्र, वो चाहे मोड़ मंडी का ब्लास्ट हो, चाहे वो लुधियाना का ब्लास्ट हो, इसमें किसका हाथ है? वो ताकतें जो पाकिस्तान की आईएसआई के साथ मिलकर अलगाववाद और उग्रवाद का षड्यंत्र हिंदुस्तान में कर रही हैं।
किसी देशभक्त का इसके अंदर हाथ हो ही नहीं सकता। और जब केजरीवाल जी का सहयोगी अलगाववादियों के साथ, खालिस्तानियों के साथ केजरीवाल जी के संबंध के बारे में खुलेआम कहता है और केजरीवाल जी जवाब नहीं देते, तो देश की सुरक्षा, Punjab की सुरक्षा को लेकर शंका पैदा होना और सवाल पूछना जायज भी है और हमारा कर्तव्य भी। Ma'am,
Modi ji ने भी आज आरोप लगाया कि Congress party ने जो है Punjab को लूटा और दिल्ली में जो आम आदमी पार्टी घोटाले कर रही है, तो जो आम आदमी पार्टी है उसकी फोटो कॉपी है।
I'll, I'll come to you after. आदरणीय मित्र, मोदी जी गैस का सिलेंडर कब कम करेंगे, इसका जवाब क्यों नहीं देते? और आप तो आ, वैसे तो पुरुष और महिला बराबर हैं, पर महिलाओं के ऊपर क्योंकि जिम्मेवारी कई बार और ज्यादा हो जाती है, एक गृहिणी की भूमिका भी अदा करती हैं और सक्रिय पत्रकारिता हो, राजनीति हो, व्यवसाय हो, उसकी भी भूमिका अदा करती हैं। काश वो ये बता देते हमारी बहनों को, माताओं को कि 1100 का सिलेंडर, 1000 का सिलेंडर 400 का कब करेंगे। वो ये क्यों नहीं बताते 200 रुपए का खाने का तेल 100 रुपए का कब करेंगे। वो स्वांग और प्रपंच करने और महिलाओं के साथ बैठकर फोटो खिंचवाने की बजाय काश मूंग की दाल 140 रुपए से 60 रुपए किलो कर देते तो हमारी सारी बहनें उनके लिए खूब झूम झूम कर आ, उनकी जय जयकार करती। वो मसूर की दाल जब इस देश के गरीब आदमी का मुंह चिढ़ाती है और टमाटर गरीब आदमी की तरफ टर्राता है, उसकी कीमतें कब कम करेंगे ये क्यों नहीं बताते? पेट्रोल और डीजल की कीमत कब कम करेंगे ये क्यों नहीं बताते? इसलिए स्वांग और प्रपंच कब तक करेंगे? स्वांग और प्रपंच और फोटो ऑप और टेलीप्रॉम्प्टर बहुत हो गया। अब इस देश में गवर्नेंस की बात करें। Sir, okay sir, can I come to you after? Sorry, मैं माफी चाहूंगा। नहीं नहीं नहीं, मैं माफी चाहूंगा। आप इतने सुंदर हैं, वैसे ही नजर आ रहे थे वैसे।
एक minute sir.
I'll come sir, I'll come to you sir, I will come to you.
जदों जी ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਫੀਲਡ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਘੁੰਮਦੇ ਵੀ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਅਗਰੈਸਿਵ ਬਹੁਤ ਆ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ।
अरविंद केजरीवाल जी और आम आदमी पार्टी सिर्फ पब्लिसिटी, प्रोपेगेंडा और षड्यंत्र ही कर सकती। एक मौका अरविंद केजरीवाल जी किसके लिए? अरविंद केजरीवाल जी ने Punjab के बारे में क्या उनके कृत्य है? कोई भी Punjab को एकजुट करने के बारे में उनका प्रयास नहीं। कल लुधियाना में जाकर उन्होंने क्या बात करी? Punjab के हिंदू डरे हुए, इसलिए इस तरह की बात सोचना, कोई दुनिया की ताकत Punjab के हिंदू, सिख, मुसलमान या क्रिश्चियन के अंदर आपस के अंदर डर पैदा नहीं कर सकती। ये हर पंजाबी अच्छी तरह से जानता है कि एक मौका जो वो चाह रहे हैं, उन्होंने क्या-क्या समझौता किए, क्या-क्या कृत्य किए, कहां-कहां घुटने टेके। ड्रग्स माफिया के खिलाफ समझौता कर कर, घुटने टेक कर, विक्रम मजीठिया से माफी मांगकर उन ड्रग माफिया के खिलाफ जो उनका कृत्य था उसके लिए एक मौका। अंतर्राष्ट्रीय साजिश में शामिल होकर वो Punjab को टुकड़े करने की बात जो कुमार विश्वास जी कर रहे हैं, उसके लिए एक मौका। किसके लिए एक मौका? किसानों के बिल, जिसके लिए पूरा Punjab संघर्ष कर रहा था उस वक्त कृषि बिल के अंदर संदर्भ में, उन्होंने दिल्ली विधानसभा में उसको पास कराया, उसके लिए आज बात करते हैं वो हेल्थ मॉडल की, पब्लिसिटी और प्रोपेगेंडा कर रहे हैं दिल्ली के हेल्थ मॉडल की। उस हेल्थ मॉडल के अंदर जहां उनके खुद के डिप्टी चीफ मिनिस्टर कितने मिनट तक, जब वो खुद कोरोना में बीमार हुए, कितने मिनट तक सरकारी अस्पताल के अंदर रहे और कितने मिनटों के अंदर वो प्राइवेट अस्पताल के अंदर गई, इसके लिए एक मौका। कोविड के वक्त जो हेल्थ मॉडल की बात कर रहे हैं, उस हेल्थ मॉडल में वहां दिल्ली के व्यक्तियों की जो स्थितियां बनी, इसके लिए एक मौका। किसके लिए एक मौका? हां, आप बात जरूर कर रहे हो, ये हवाई हवाई बातें हैं। Punjab के अंदर धरातल पर अगर जाओगे आप तो कहीं भी इस संदर्भ में एक मौका के बारे में कोई भी नहीं सोच रहा है। पिछले दफे भी उन्होंने 100 सीटों का यहां वातावरण बनाया। क्या आज Punjab के लोगों से उनको तत्कालीन रिजल्ट के बाद में माफी नहीं मांगनी चाहिए थी? आज ये प्रोपोगंडा चला रहे हैं कि Punjab के अंदर एक मौका देने के लिए Punjab तैयार है। ये उनकी समझ शायद नादानी तक चली गई।
दो क्वेश्चन हैं। अरविंद केजरीवाल जी ने ये अंदेशा जताया था कि इलेक्शन के पास आकर ऐसा कोई अपनी बात सामने आ जाएगी कि विरोधी पार्टियां उनको टारगेट करती हैं। तो ये जो कुमार विश्वास का बयान है, ये बीजेपी ने भी पिक कर लिया, आपने भी पिक कर लिया। तो क्या केजरीवाल जी का अंदेशा जो है वो सच साबित?
आदरणीय साथी, मेरा सीधा सवाल है और आप एक नौजवान हैं, समझदार पत्रकार भी हैं, क्या आतंकवाद को चुनाव से दो दिन पहले जस्टिफाई किया जा सकता है? क्या उग्रवादियों से मिलन को चुनाव से दो दिन पहले उजागर नहीं किया जा सकता? क्या व्यक्ति की विश्वसनीयता पर अगर प्रश्न चिन्ह उठ जाए, उसकी देश प्रेम पर प्रश्न चिन्ह उठ जाए, उसकी निष्ठा पर प्रश्न चिन्ह उठ जाए, उसकी संविधान के प्रति प्रतिबद्धता पर प्रश्न उठ जाए, और हम नहीं उठा रहे, हरीश चौधरी जी ने या Congress ने या मैंने नहीं उठाया, कुमार विश्वास जी जिन्होंने आम आदमी पार्टी बनाई, उन्होंने, उनके मित्र ने बताया है। तो आदमी के चरित्र को जनता के सामने रखना, उसकी विचार और सोच को जनता के सामने रखना और उनसे सवाल पूछना, यह हमारा दायित्व है।
जिस तरह से sir आपने जो सवाल उठाया कि
I'll come back sir, sorry, I'll just come back.
संगठनों से अगर कहा जाए, एक तरह से जो विश्वास जी ने कहा है कि सत्ता पाने के लिए केजरीवाल कुछ भी कर सकते हैं, ऐसे में बहुत चिंताजनक विषय है खासकर Punjab के लिए, जो कि आतंकवाद से घिरा है। सर, आप लोग केंद्रीय एजेंसियों से या चुनाव आयोग से इसके बारे में मांग करेंगे कि ये जो बातें कही विश्वास ने, इसकी जांच करें पर?
आदरणीय मित्र, चुनाव आयोग को इसका संज्ञान क्यों नहीं लेना चाहिए? क्या चुनाव आयोग इंतजार करेगा कि कोई उसे ये बात कहे? उनका दायित्व क्या है संविधान में? केंद्रीय एजेंसियां जो पांच साल पुराने केस में, जहां चन्नी जी का कोई लेना देना नहीं और उनके परिवार का, वहां झूठे मुकदमे दर्ज कर सकती हैं, तो यहां संज्ञान, संज्ञान क्यों नहीं ले रही? क्या सीबीआई, आईबी, आरएडब्ल्यू, रॉ सब सोए पड़े हैं? क्या ये इसलिए है कि बड़ा मोदी और छोटा मोदी दोनों मिलकर समझौता किए हुए हैं कि किसी भी तरह जो देश और Punjab की रक्षा करने वाली Congress की ताकतें हैं उनको बाहर रखना है? यह साफ है।
रणदीप जी, मेरा सवाल था कि Congress मैनिफेस्टो कब जारी करेगी? बीस तारीख को तो वोटिंग।
आज क्योंकि हम एक विशेष विषय लेकर आए हैं, बहुत जल्द हमारा घोषणा पत्र आएगा, माननीय प्रभारी महोदय यहां हैं और आपके समक्ष रखेंगे। उस मैनिफेस्टो का काफी बड़ा हिस्सा अलग-अलग हिस्सों में जनता के सामने इस समय है। ऐसा नहीं है कि मैनिफेस्टो में जो हमने लिखा है वो जारी नहीं हुआ। राहुल जी ने, चन्नी साहब ने, प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष ने भिन्न-भिन्न समय पर उसके अलग-अलग पहलू जनता के समक्ष रखे हैं और एक पूरा कंपोजिट डॉक्यूमेंट बहुत जल्दी आएगा। धन्यवाद।